हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल अब पढ़ेगा इंडिया में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे Current affairs 2021 के लिए जो हम लोगों ने अर्धवार्षिक अंक सीरीज चला रखा है, उस सीरीज में आज आगे बढ़ते हुए आज हम लोग देखेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर 11। इससे पहले ऑलरेडी हम लोगों ने practice set number 1 to 10 देख रखा है, वो भी पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ और स्टैटिक जीके को भी साथ साथ में हम लोगों ने कवर कर रखा है। देखिए, स्टैटिक जीके Current affairs से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसी से स्टैटिक जीके जो है वो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। जो रिसेंटली घटनाएं घटी हैं उन्हीं से रिलेटेड जो स्टैटिक जीके होता है उनको भी एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा वेटेज दिया जाता है। तो चलिए अब शुरू करते हैं अपने क्वेश्चंस को। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो ये कह रहा है कि फ्रेंच ओपन 2021 की महिला विजेता कौन रही हैं? तो महिला विजेता का नाम है बारबोरा क्रेजिकोवा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। वहीं अगर आपसे पूछ ले कि पुरुष विजेता कौन है, तब अगर पुरुष विजेता पूछ ले तब वो नोवाक जोकोविक हैं, जो कि सर्बिया के हैं। नेक्स्ट है हमारा कि हाल ही में किसे भारत का नया चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है? तो भारत का नया चुनाव आयुक्त किनको नियुक्त किया गया है? अनूप चंद्र पांडे को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आप लोगों ने पढ़ रखा होगा एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त और दो अन्य निर्वाचन आयुक्त होते हैं। तो दो अनूप चंद्र पांडे हो गए और एक राजीव कुमार हो गए। और अगर मुख्य निर्वाचन आयुक्त की बात करता है तो चौबीस में मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं जिनका नाम है सुशील चंद्रा। नेक्स्ट है हमारा कि सड़सठवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में किस राज्य की फिल्म को पर्यावरण संरक्षण पर सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला है? तो अरुणाचल प्रदेश की फिल्म को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अरुणाचल प्रदेश। वहीं याद रखिएगा, अगर आपसे पूछते कि सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसको मिला है तो वो है Marakkar lion of the Arabian sea. और सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का अवार्ड जो है वो छिछेरो को दिया गया है। नेक्स्ट है हमारा कि बिहार के किस नदी पर डगमारा जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया जा रहा है? तो डगमारा जल विद्युत परियोजना का निर्माण जो है वो कोसी नदी पर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कोसी नदी पर। अगर हम लोग डगमारा जल विद्युत परियोजना की बात करते हैं तो यह परियोजना जो है वो कोसी नदी पर भीमनगर बैराज से लगभग साढ़े बाईस किलोमीटर नीचे दाहिने किनारे पर गांव दगमारा और बाएं किनारे पर सिमरी के पास स्थित है। अगर वहीं हम लोग कोसी नदी की बात करते हैं तो कोसी नदी जो है वो एक ट्रांस बाउंड्री रिवर है जो कि तिब्बत, नेपाल और भारत से होकर बहती है। इसे बिहार का शोक के रूप में भी जाना जाता है क्योंकि वार्षिक बाढ़ लगभग जो है वो इक्कीस हज़ार किलोमीटर उपजाऊ कृषि भूमि को प्रभावित करती है, जिससे ग्रामीण अर्थव्यवस्था जो है वो छिन्न भिन्न हो जाती है। इसीलिए कोसी को बिहार का शोक के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट हमारा कि हाल ही में चर्चित पुस्तक होम इन द वर्ल्ड पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक हैं अमर्त्य सेन। नेक्स्ट है हमारा कि मई 2021 में किस अफ्रीकी देश ने इबोला वायरस के प्रकोप की समाप्ति की घोषणा किया है? तो यह किया है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अभी कांगो के एक नए प्रधानमंत्री भी बने हैं, उनका नाम बताइए आप लोग। उनका नाम यह है, उनका नाम है जीन मिशेल सामा लुकोंडो।
नेक्स्ट हमारा कि मैक्स 1407 क्या है? तो यह एक सोयाबीन की नई किस्म है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, सोयाबीन की एक नई किस्म है। देखिए जो भारतीय वैज्ञानिकों हैं वो सोयाबीन को अधिक उपज देने वाली और एक कीट प्रतिरोधी किस्म विकसित किया है, जिसी का नाम जो है वो मैक 1407 रखा गया है। यह जो है एक नई विकसित जो सोयाबीन की प्रजाति है वो आसाम, पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़ और पूर्वोत्तर राज्यों में इसकी खेती की जाएगी। और इसके बीच जो मतलब इसके बीज जो हैं वो 2022 के खरीफ के मौसम के दौरान किसानों को बुआई के लिए उपलब्ध कराए जाएंगे। नेक्स्ट है हमारा कि हाल ही में चर्चा में रहा दाहला बांध जो है वो किस देश में स्थित है? तो दाहला बांध जो है वो अफगानिस्तान में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अफगानिस्तान में स्थित है। नेक्स्ट है हमारा कि 11-12 मई को वर्चुअल रूप से आयोजित पहली ब्रिक्स रोजगार कार्य समूह, ब्रिक्स रोजगार कार्य समूह की बात कर रहा है जो आ, की बैठक की अध्यक्षता किस देश ने किया है? तो यह किस देश ने किया है? यह किया है भारत ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, भारत ने। और इस जो ईडब्ल्यूजी यानी कि रोजगार कार्य समूह की जो बैठक थी उसमें ब्रिक्स राष्ट्र के अलावा अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन और अंतर्राष्ट्रीय सामाजिक सुरक्षा एजेंसी के प्रतिनिधियों ने भी बैठक में भाग लिया था। वहीं याद रखिएगा ब्रिक्स सदस्य देशों के प्रतिनिधि में ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका शामिल है। नेक्स्ट हमारा कि केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने एशिया के सबसे लंबे हाई स्पीड टेस्ट ट्रैक का उद्घाटन किया है, वो कहाँ स्थित है? तो यह इंदौर, पीथमपुर, इंदौर में एक जगह है पीथमपुर, वहाँ स्थित है मध्य प्रदेश में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। यह जो है वो मध्य प्रदेश के इंदौर के पीथमपुर में एशिया के सबसे लंबे हाई स्पीड टेस्ट ट्रैक का उद्घाटन किया गया है। और यह जो नया हाई स्पीड टेस्ट ट्रैक है वो ओवल शेप्ड है और 4 फ्री लेन के साथ 16 मीटर चौड़ा है। नेक्स्ट हमारा कि 8 मई को भारतीय नौसेना ने दक्षिण अरब सागर में किस देश के साथ पैसेज एक्सरसाइज किया है? तो यह किसके साथ किया है? इंडोनेशिया के साथ। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, इंडोनेशिया। यह जो था वो नौसेना का अभ्यास था। नौसेना से याद रखिएगा, नौसेना के अध्यक्ष हैं एडमिरल करमबीर सिंह जो कि 24वें अध्यक्ष हैं। और भारत इंडोनेशिया के बीच एक और अभ्यास याद रखिएगा, उसका नाम है समुद्र शक्ति। नेक्स्ट है हमारा ये 9 मई 2019 को रघुनाथ महापात्र का कोरोना से निधन हो गया है। उनके संबंध में कौन सा कथन जो है वो सत्य है? वह एक प्रसिद्ध मूर्तिकार थे, बिल्कुल सही है। 2013 में उन्हें पद्म विभूषण सम्मान प्रदान किया गया था, बिल्कुल सही है। उन्हें 2018 में राज्यसभा के लिए नामित किया गया था, यह भी सही है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी जो है वो सही है। नेक्स्ट है हमारा कि हाल ही में प्रारंभ की गई योजना पर्वत धारा योजना का संबंध जो है वो किस राज्य से है? तो पर्वत धारा योजना का जो संबंध है वो किस राज्य से है? हिमाचल प्रदेश से है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, हिमाचल प्रदेश से है।
वहीं पर्वत धारा योजना का जो मुख्य उद्देश्य है वो है कि भूजल स्तर में वृद्धि के तहत 110 छोटे छोटे तालाब, 600 चेक डैम, 12000 कंस्ट्रक्ट डैम का निर्माण करना और पौधे रोपण किया जाएगा। वहीं हिमाचल प्रदेश की बात करते हैं तो हिमाचल प्रदेश से एक और याद रखिएगा योजना, आयुष घर द्वार कार्यक्रम जो है वो अरुणाचल प्रदेश सरकार के सॉरी हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 का आयोजन जो है वो किस देश में किया जाएगा? तो यह जो है वो भारत में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, भारत में। वहीं एक चीज़ आप लोगों को मैं बता दूं कि फीफा अंडर 17 पुरुष विश्व कप अगर पूछे तो, तो 2023 में पेरू में किया जाएगा। फीफा अंडर 20 पुरुष विश्व कप पूछे तो वो 2023 में इंडोनेशिया में होगा और 22वां फीफा फुटबॉल विश्व कप जो है वो 2022 में कतर में होगा। नेक्स्ट है हमारा कि यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थलों की सूची में शामिल भारतीय स्थल भेड़ाघाट लमेत घाट का संबंध किस राज्य से है? तो इसका है मध्य प्रदेश से। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, मध्य प्रदेश से है। मध्य प्रदेश से और भी जो याद रखने वाली कुछ बातें हैं वो याद रखिएगा। मध्य प्रदेश जो है वो धर्म परिवर्तन के खिलाफ धार्मिक स्वतंत्रता विधेयक 2020 को मंजूरी दिया है। लॉन्च पैड योजना की शुरुआत की है। डकैत संग्रहालय बनाने की घोषणा किया है। देश का पहला बुद्धिस्ट थीम पार्क बनाया जाएगा। पहली hot air balloon wild life safari launch की गई है। जलाभिषेकम जल संरक्षण अभियान चलाया गया है। तो ये सब का जो संबंध है वो मध्य प्रदेश से है। नेक्स्ट है हमारा कि बाल अधिकार संरक्षण आयोग द्वारा बच्चे को मानसिक तनाव से दूर रखने के लिए किस पहल की शुरुआत की गई है? तो यह किया गया है संवेदना पहल का शुरुआत किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, संवेदना पहल का। देखिए एक्चुअली जो कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान जो प्रभावित बच्चों के मनोवैज्ञानिक प्राथमिक चिकित्सा और भावनात्मक समर्थन प्रदान करने के उद्देश्य से राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के द्वारा संवेदना हेल्पलाइन के माध्यम से बच्चों को टेली परामर्श की सुविधा प्रदान की जा रही है। बच्चों को कुल तीन श्रेणियों में टेली परामर्श की सुविधा प्रदान की जाती है। पहला श्रेणी वो है जो बच्चे क्वारंटाइन या कि आइसोलेशन कोविड से केयर सेंटर में है। दूसरा वो जिनके माता-पिता या परिवार के सदस्य या कोई अन्य करीबी जो कोविड नाइन्टीन से संक्रमित हैं, और तीसरा वो जिन बच्चों ने कोविड नाइन्टीन महामारी की वजह से अपने माता-पिता को खो दिया है। नेक्स्ट है हमारा कि 22 मई 2021 को मनाया गया जैव विविधता दिवस। जैव विविधता दिवस कब? 22 मई को। और इसका थीम क्या था? इसका थीम था we are part of solution. Next है हमारा कि हाल ही में अंटार्कटिका महाद्वीप से अलग हुए दुनिया के सबसे बड़े हिमखंड को क्या नाम दिया गया है? तो उसका नाम दिया गया ए सेवेंटी सिक्स। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। वहीं अंटार्कटिका महाद्वीप की अगर हम लोग बात करते हैं तो यह विश्व का पांचवा बड़ा महाद्वीप है। इसे श्वेत महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है और साथ ही साथ गतिशील महाद्वीप भी कहा जाता है।
नेक्स्ट है हमारा कि भारतीय मूल की किस महिला को अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन व्हाइट हाउस का वरिष्ठ सलाहकार नियुक्त किया है? तो यह नियुक्त किया है नीरा टंडन को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A, Neera Tanden. Next है हमारा कि हाल ही में किस प्रसिद्ध बास्केटबॉल खिलाड़ी को बास्केटबॉल हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है? तो यह अमेरिका के एक प्लेयर हैं जिनका नाम है कोबे ब्रायंट। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है हमारा कि हाल ही में नासा ने 2023 तक चंद्रमा पर पहला मोबाइल रोबोट भेजने की घोषणा किया है। इस रोबोट के रोवर का नाम क्या है? तो इसका नाम है बाइफोर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। वहीं अगर हम लोग नासा की बात करते हैं तो नासा का फुल फॉर्म होता है the National Aeronautics and Space Administration, जिसकी स्थापना जो है वो 1958 में और हेडक्वार्टर जो है वो वाशिंगटन डीसी में है। नेक्स्ट है हमारा कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित S U P S C portal किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो यह जो है वो सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ये देखिए एस यू पी एस सी की अगर हम लोग फुल फॉर्म की बात करते हैं तो इसका फुल फॉर्म है Supreme Court portal for assistant in courts efficiency, ठीक है। और यह जो है वो उपकरण प्रशासनिक तथ्यों और कानूनों को एकत्र करता है और उन्हें न्यायाधीशों के लिए उपलब्ध कराता है। नेक्स्ट है हमारा हरे कृष्णा मेहताब द्वारा लिखी पुस्तक, ठीक है। हरे कृष्णा मेहताब के द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई है? उड़ीसा इतिहास। और इसका विमोचन किसके द्वारा किया गया है? तो यह किया गया है नरेंद्र मोदी के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A, Narendra Modi. Next है हमारा कि ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2021 के संबंध में कौन सा कथन जो है वो सही नहीं है? यह विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी किया जाता है, बिल्कुल सही है। प्रथम स्थान स्विट्जरलैंड को प्राप्त हुआ, यह गलत है क्योंकि प्रथम स्थान जो है वो आइसलैंड को प्राप्त हुआ है। फिर कह रहा भारत को 140वां स्थान प्राप्त हुआ, बिल्कुल सही है। 2020 में भारत का स्थान 108वां था, यह भी गलत है। 2020 में भारत का स्थान था 112, तो यहाँ दूसरा और चौथा जो है वो गलत है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है हमारा कि वित्तीय संस्थानों के लिए जलवायु परिवर्तन कानून बनाने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया है? तो वो बना है न्यूजीलैंड। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A, New Zealand. New Zealand की राजधानी है वेलिंगटन। नेक्स्ट हमारा निम्नलिखित में से किस केंद्रीय मंत्री द्वारा सार्थक योजना शुरुआत की गई है? तो सार्थक योजना की शुरुआत जो है वो रमेश पोखरियाल के द्वारा किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A, Ramesh Pokhriyal. Ramesh Pokhriyal के द्वारा जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 है उसी के कार्यान्वयन पर एक उच्च स्तरीय बैठक की अध्यक्षता की गई और गुणवत्ता शिक्षा के माध्यम से छात्रों और शिक्षकों के बीच समग्र उन्नति के लिए ये सार्थक नामक स्कूली शिक्षा के लिए कार्यान्वयन योजना किया गया है। देखिए सार्थक अगर आप इंग्लिश में देखते हैं तो S A R T H A Q है और इसका फुल फॉर्म क्या है? इसका फुल फॉर्म है student and teachers holistic advancement through quality education, ठीक है। Student and teachers holistic advancement through quality education.
नेक्स्ट हमारा कि हाल ही में गुजरात के किस व्यक्ति ने सत्याग्रह अगेंस्ट पॉपुलेशन आंदोलन शुरू किया है? तो सत्याग्रह अगेंस्ट पॉपुलेशन जो है वो किन के द्वारा शुरू किया गया है? बिरल देसाई के द्वारा शुरू किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D, Viral Desai. और इनका लक्ष्य जो है वो है कि पचहत्तर हफ्तों में यानी कि पचहत्तर सप्ताह में सत्ताईस लाख पाँच हज़ार पेड़ लगाने का फैसला किया गया है। नेक्स्ट हमारा नेशनल मंडेला विश्व मानव मानवतावादी पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो यह किनको सम्मानित किया गया है? यह किया गया है रुमाना सिंह सहगल को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। और उन्हें जो है वो यह पुरस्कार जो है वो डिप्लोमेटिक मिशन ग्लोबल पीस के द्वारा दिया जाएगा और उन्हें वर्चुअली विभिन्न सामग्रियों और जो गैर बायोडिग्रेडेबल सामग्रियों को पुनर्चक्रण करके अनुभव और कारणात्मक हरे उत्पादों के विकास के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट हमारा कि प्रत्येक वर्ष मलेरिया दिवस की स्थिति को मनाया जाता है। तो मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है? 25 अप्रैल को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, 25 अप्रैल। अप्रैल में और भी कुछ इंपॉर्टेंट डेज है जो मनाए जाते हैं, जैसे 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस, 18 अप्रैल को विश्व विरासत दिवस, 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस और 26 अप्रैल को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस। नेक्स्ट है हमारा कि हाल ही में खगोलविदों द्वारा ब्रह्मांड में खोजे गए सबसे छोटे ब्लैक होल का नाम क्या रखा गया है? तो इसका नाम रखा गया है यूनिकॉर्न। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, unicorn. Next है हमारा कि भारत में टीका उत्सव 2021 का आयोजन जो है वो कब से कब तक किया गया है? तो टीका उत्सव का आयोजन जो है वो 11 अप्रैल से 14 अप्रैल तक किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। वहीं टीका उत्सव का जो मेन मकसद था वो ये था कि ज़्यादा से ज़्यादा योग लाभार्थियों का टीकाकरण करना। नेक्स्ट है हमारा कि हाल ही में किस राज्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा देश के पचहत्तर सौ में जन औषधि केंद्र का उद्घाटन किया गया? तो यह किया गया मेघालय में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D, Meghalaya. Meghalaya के मुख्यमंत्री का नाम है कॉनराड संगमा और यहाँ के गवर्नर का नाम है सत्यपाल मलिक। नेक्स्ट हमारा कि हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश द्वारा रेडियो कार्यक्रम आवाम की बात की शुरुआत की गई है? तो आवाम की बात एक रेडियो कार्यक्रम है जो किसके द्वारा शुरू की गई है? तो यह जम्मू कश्मीर के द्वारा शुरू किया किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C, Jammu Kashmir. Jammu Kashmir आप लोगों को याद होगा कि 31 अक्टूबर 2019 से यह जो है वो केंद्र शासित प्रदेश बन चुका है और यहाँ के उपराज्यपाल का नाम है मनोज सिन्हा। जम्मू कश्मीर से याद रखिएगा, जम्मू कश्मीर जो है वो एक सतर्क नागरिक मोबाइल ऐप भी लॉन्च किया है और एक सुपर 75 छात्रवृत्ति योजना भी लॉन्च किया है। नेक्स्ट हमारा कि हाल ही में किस राज्य के आदिवासी समूह समुदाय द्वारा सिगमो उत्सव का आयोजन किया गया है? तो यह किसके आ, किस राज्य में किया गया है? गोवा में किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, गोवा में। गोवा की अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ के गवर्नर अभी रिसेंटली चेंज हुए हैं, उनका नाम याद रखिएगा, उनका नाम है पी एस श्रीधरन पिल्लई और यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम है प्रमोद सावंत। नेक्स्ट है हमारा ये हाल ही में आई बी एस ए की महिला फोरम की बैठक वर्चुअली आयोजित की गई, जिसकी अध्यक्षता जो है वो किस देश के द्वारा किया गया है? तो इसकी अध्यक्षता जो है वो हमारे प्यारे देश भारत के द्वारा किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। IBSA का मतलब समझते हैं क्या होता है? IBSA का मतलब होता है इंडिया, ब्राजील और साउथ अफ्रीका। IBSA का फुल फॉर्म होता है इंडिया, ब्राजील और साउथ अफ्रीका। यह जो वार्ता थी वो छठी वार्ता थी जो कि वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से आयोजित हुई है और यह जो है वो महिला और बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा आयोजित किया गया था। IBSA की बात करते हैं तो IBSA एक त्रिपक्षीय सहयोग मंच का एक अनूठा मंच है जो तीन अलग अलग महाद्वीपों से भारत, ब्राजील और दक्षिण अफ्रीका तीन बड़े लोकतंत्रों और प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं को एक साथ लाने का काम करता है। नेक्स्ट है हमारा कि केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने सरस आजीविका मेला 2021 का उद्घाटन कहाँ किया है? तो सरस आजीविका मेला 2021 का जो उद्घाटन है वो ग्रेटर नोएडा में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। सरस आजीविका मेला की बात करते हैं तो इस मेले में 27 राज्य से 300 से अधिक स्वयं सहायता समूह और हस्तशिल्पी जो थे वो भाग लिए थे और इस मेले में लगभग 150 स्टॉल और 15 खान पीन के खान पान के स्टॉल लगाए गए थे और 60 से अधिक सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन भी किया गया था। नेक्स्ट हमारा कि 14 फरवरी को किस बंदरगाह पर अंतर्राष्ट्रीय क्रूज टर्मिनल सागरिका का उद्घाटन किया गया है? तो यह किया गया है कोची बंदरगाह पर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कोची बंदरगाह। नेक्स्ट है हमारा कि हाल ही में भारत के किस शहर में देश का पहला एप्यूटी क्लिनिक खोला गया है? तो यह कहाँ खोला गया है? चंडीगढ़ में खोला गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, चंडीगढ़ में। भारत में जो पहला एम्प्यूटी क्लिनिक है वो चंडीगढ़ में शुभारंभ किया गया है और इसका उद्घाटन जो है वो जगत राम एक प्रोफेसर हैं PGIMER के, उनके द्वारा किया गया है। और इस क्लिनिक में दुर्घटना में जो अपने अंग गवा चुके मरीज हैं उनका इलाज होगा, साथ ही उनके पुनर्वास की भी व्यवस्था की गई है। नेक्स्ट है हमारा FIAF अवार्ड, मतलब international federation of film icons award 2021 से किस बॉलीवुड अभिनेता को सम्मानित किया गया है? तो अमिताभ बच्चन को सम्मानित किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। वहीं FIAF की बात करते हैं तो इसकी स्थापना जो है वो 1938 में और हेडक्वार्टर जो है वो ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। नेक्स्ट हमारा ये किस भारतीय संगीतकार को अलर्ट बीइंग आइकॉन से सम्मानित किया गया है? तो यह किया गया है ए आर रहमान को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A, A R Rahman को। नेक्स्ट है हमारा कि जनवरी 2021 में किस राज्य में भारत के सबसे लंबे सड़क आर्च ब्रिज का उद्घाटन किया गया है? तो सड़क आर्च ब्रिज का उद्घाटन जो है वो सबसे लंबे मेघालय में किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, Meghalaya. Next है हमारा कि सैन्य ताकत के आधार पर जारी ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो भारत को इसमें चौथा स्थान प्राप्त हुआ है। भारत जो है वो इस सूचकांक में भारत के पास जो है 542 लड़ाकू विमान है, 17 पनडुब्बियां हैं, 4730 टैंक है और 37 अटैक हेलीकॉप्टर हैं। इन सबों के साथ भारत जो है वो चौथे स्थान पर रहा है। पहले स्थान पर रहा है अमेरिका, दूसरे पे रसिया, तीसरे पे चाइना और चौथे पे भारत। नेक्स्ट हमारा कि टोक्यो ओलंपिक के संचालन समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यह नियुक्त किया गया है सीको हाशिमोतो को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से किसे नैस्कॉम की पहली महिला चेयरपर्सन के रूप में नियुक्त किया गया है? तो देखिए जो 2021 के प्रमुख नियुक्तियां हैं उनके वीडियो में मैं, मैं आप लोगों को यह पढ़ा रखा हूं कि नैस्कॉम की मुख्य महिला चेयरपर्सन कौन नियुक्त हुई हैं। अगर आप वीडियो वो नहीं देखें तो वो जाके देखिए। वो उस पूरे वीडियो में मैं 2021 में जितने भी अभी तक जनवरी से लेकर जून तक प्रमुख नियुक्तियां, चाहे वो राष्ट्रीय स्तर पर हो या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हो, उसको मैं कवर किया हूँ, तो वो जाके देखिए, वो आप लोगों के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होगा। तो यह किनको नियुक्त किया गया है? रेखा मेनन को नियुक्त किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B, Rekha Menon. NASSCOM की अगर बात करते हैं तो नैस्कॉम का फुल फॉर्म होता है the National Association of Software and Service Companies, जिसका हेडक्वार्टर जो है वो नई दिल्ली में और गठन जो है वो उन्नीस सौ अट्ठासी में। नेक्स्ट है हमारा कि मार्च 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने किस यात्री ट्रेन को हरी झंडी दिखाई है? तो उस ट्रेन का नाम है मिताली एक्सप्रेस। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, Mitali express. और यह रेल सेवा जो है वो ढाका कैंट और न्यू जलपाईगुड़ी के बीच चलेगी। नेक्स्ट है हमारा कि वर्ष 2023 में किस देश में विश्व मुक्केबाजी प्रतियोगिता आयोजित की जाएगी? तो यह किया जाएगा उज्बेकिस्तान में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B, Uzbekistan. Uzbekistan आप लोगों ने पढ़ रखा होगा, यह मध्य एशिया का एक देश है जिसकी राजधानी है ताशकंद। नेक्स्ट हमारा कि हाल ही में किस अफ्रीकी देश को डब्ल्यू एच ओ ने ट्रेकोमा मुक्त घोषित किया कर दिया है? तो यह किसको किया है? गम्बिया को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। वहीं डब्ल्यू एच ओ की बात करते हैं तो डब्ल्यू एच ओ का मतलब होता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी स्थापना जो है वो सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को, हेडक्वार्टर जो है वो जेनेवा में और डायरेक्टर जनरल जो है वो है टेड्रोस अधानोम। नेक्स्ट है हमारा कि किस राज्य में सर्वाधिक जो है वो एफडीआई आकर्षित हुआ है, किया गया है? तो यह गुजरात में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, गुजरात में। गुजरात से याद रखिएगा, गुजरात सरकार जो है वो मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना और किसान सूर्योदय योजना भी चला रहा है। पहली रो पैक्स फेरी सेवा की शुरुआत भी जो है वो गुजरात में किया गया है। नेक्स्ट है हमारा कि बजट 2020 2021-22 में उज्ज्वला योजना के तहत कितने लाभार्थियों को और शामिल करने की बात कही गई है? तो एक करोड़ और लाभार्थियों को शामिल करने की बात कही गई है। उज्ज्वला योजना से आप लोग भली भांति परिचित होंगे। इसका शुभारंभ जो है वो एक मई 2016 को किया गया था और इसका उद्देश्य जो है वो है बीपीएल परिवारों को मुफ्त एलपीजी कनेक्शन देना। नेक्स्ट है हमारा कि हाल ही में महाराष्ट्र सरकार ने गोरेवाड़ा चिड़ियाघर का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा है? तो यह जो है वो बाल साहेब ठाकरे के नाम पर रखा है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए आप लोग करंट पढ़ते हैं तो जैसे यहाँ महाराष्ट्र का जिक्र आया तो महाराष्ट्र से जितने भी इंपॉर्टेंट अभी रिसेंटली जो करंट के चीज़ें हैं वो सब कुछ आपके दिमाग में आ जाना चाहिए, तभी आपका पढ़ाई करने का मतलब है। तो जैसे कि अगर मैं वीडियो बनाता हूं तो मैं कोशिश करता हूं कि जितने भी उससे रिलेटेड चीज़ है मैं आप लोगों को बता दूं। जैसे अगर बिहार का जिक्र आता है तो मैं बताता हूं कि बिहार में भारत का पहला कछुआ पुनर्वास केंद्र भागलपुर बिहार में लगाया गया, पहला पक्षी महोत्सव कल्लब का आयोजन जमुई में किया गया, इथेनॉल उत्पादन संवर्धन निधि दो हज़ार इक्कीस अपनाने वाला देश का पहला राज्य बन गया। कोविड नाइन्टीन महामारी दौरान पैसे ट्रांसफ़र के लिए डिजिटल इंडिया अवार्ड जीता। दो हरित ऊर्जा कुशल शहर बनाने वाला देश का पहला राज्य बन गया। तो ऐसे जितने भी चीज़ें जो करंट से रिलेटेड चीज़ें हैं वो आप लोगों के दिमाग में आ जानी चाहिए, तभी करंट पढ़ने का मतलब है। तो चलिए मैं महाराष्ट्र आप लोगों के लिए छोड़ देता हूँ। महाराष्ट्र जो है वो आप लोग कमेंट करके बताइए कि महाराष्ट्र से रिलेटेड जितने भी चीज़ें हैं आप लोग कमेंट करके बताइए जो आप लोग करंट से रिलेटेड जानते हैं। स्टैटिक जीके नहीं मैं पूछ रहा हूँ महाराष्ट्र से रिलेटेड, आप लोग करंट से रिलेटेड जो भी चीज़ें महाराष्ट्र के बारे में जानते हैं सब लोग आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं देखना चाहता हूँ कि आप लोगों की पढ़ाई कैसी चल रही है। तो चलिए यह था हमारा वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thanks for watching.